नमस्कार दोस्तों, aaosikhen channel में आपका स्वागत है। आज मैं तीन साल के बेबी के लिए ये खूबसूरत सा sweater लाई हूँ। दो रंग का ये खूबसूरत सा sweater जिसे मैंने सड़सठ फंदों से शुरू किया है। गले की ओर से बनने वाला ये sweater है और इसे मैंने सड़सठ फंदे से शुरू किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम देखते हैं कि ये कैसे बना है। मैंने सिलाई में सड़सठ डिज़ाइनर फंदे डाले हैं और आठ लाइन सीधा सीधा बुना है, जिसलिए चार उल्टे फंदों की धारियाँ सामने से और चार पीछे से आ गई हैं। अब हम इन्हें पांच हिस्सों में डिवाइड करेंगे। तो हमने सड़सठ स्टिचेस लिए हुए हैं और इन्हें पांच भागों में डिवाइड करना है। तो बॉर्डर के लिए हमने सात फंदे डिसाइड किए हैं और दो दो फंदे डिवाइडर के लिए रहेंगे। फ्रंट में सात सात फंदे, आस्तीन में छः छः फंदे और बैक में उन्नीस फंदे, नाइनटीन स्टिचेस। तो इस तरह हमने सड़सठ फंदों को डिवाइड किया है। Seven border plus seven front plus two first divider plus six आस्तीन plus two second divider plus nineteen back plus two third divider plus six second back आस्तीन plus two fourth divider plus seven हमारा सेकंड फ्रंट पोर्शन और प्लस सेवन हमारा ये बॉर्डर। तो इस तरह हमने फंदों को इस तरह पांच भागों में डिवाइड किया है और अब हम इनको बुनेंगे। मैं ये sweater दो रंग में बना रही हूँ, इसलिए अब हम यहाँ पे अपना सेकंड कलर अटैच करेंगे। अभी तक हमने बॉर्डर दस नंबर की सिलाई से बनाया है और बॉर्डर के बाद हम नौ नंबर की सिलाई इस्तेमाल करेंगे। तो ये बॉर्डर के सात फंदे हम सीधा बुन लेंगे और साथ ही फंदे हमारे फ्रंट के भी हैं, यानी कि हम चौदह फंदा सीधा बुन लेंगे। तो ये चौदह फंदे सीधे बुने जा चुके हैं। अब उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदे सीधा बुनेंगे। ये हमारा फर्स्ट डिवाइडर हुआ। फिर उन अपनी ओर करेंगे और छः फंदा आस्तीन का सीधा बुनेंगे, उनको अपनी तरफ किए हुए ही छः फंदा सीधा।
फिर उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा बुनेंगे, ये हमारा सेकंड डिवाइडर है। फिर उन अपनी ओर करेंगे और उन्नीस फंदा बैक का सीधा बुनेंगे। उन्नीस फंदा बुनने के बाद उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, ये हमारा थर्ड डिवाइडर है। फिर उन अपनी ओर करेंगे, छः फंदा सीधा, ये हमारा आस्तीन है। फिर उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा बुनेंगे और ये हमारा फोर्थ डिवाइडर। और फिर उन अपनी ओर करेंगे और ये चौदह फंदे बचे हैं जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट और बॉर्डर दोनों हो जाएंगे। अब हम रॉन्ग साइड में हैं तो बॉर्डर के हम सात फंदे सीधे बना लेंगे। पहला फंदा हम ऐसे स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और छः फंदा सीधा, और शेष सभी फंदे हम उल्टा बनाएंगे। अब लास्ट के सात फंदे ये बॉर्डर के बने हैं तो छः फंदा हम सीधा बना लेंगे और लास्ट फंदा उल्टा। अब थर्ड रो हम इसी रंग से बनाएंगे तो सात फंदा बॉर्डर के हम सीधा बना लेंगे। सात फंदा सीधा बनाने के बाद अगला फंदा, ये आठवां फंदा है, इसे सीधा बनाएंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे और अगले फंदे में ये हम देखिए अगले फंदे में हम इसमें न डाल के एक लाइन नीचे, ये देखिए इसमें ये हमारा जो सीधा फंदा दिख रहा है इसमें पीछे की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, अगला फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, अगले फंदे में हम जो सिलाई पे फंदा है इसमें न डाल के एक लाइन नीचे हम बैक से सिलाई डालेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अगला फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे और नेक्स्ट फंदे में हम पीछे से सिलाई डालेंगे एक लाइन नीचे और सिलाई डाल के एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अब फंदा गिरा देंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, अगला फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, अगले फंदे में एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे और एक एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे।
अगला फंदा ये जाली वाला है जिसे हम सीधा बना लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा सीधा। ये हमारा डिवाइडर का फंदा है जिसे सीधा बना लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा सीधा, फिर उनको अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा इसमें पीछे से सिलाई डालेंगे एक लाइन नीचे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। फंदे को गिरा देंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। तो इसी तरह करते हुए एक फंदा हमें सीधा बुनना है और एक फंदा उल्टा बुनना है। उल्टे वाले फंदे को हमें एक लाइन नीचे से बुनना है। देखिए एक लाइन नीचे से बुनना है और सीधे वाले फंदे को एज it is बुनना है। अगला फंदा जाली है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। और यहाँ पे हमारा ये सेकंड डिवाइडर आ गया है, तो उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे। यह हमारे बैक के पोर्शन बैक पोर्शन के फंदे हैं, तो एक फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, एक फंदा एक लाइन नीचे से उल्टा बुनेंगे। तो ऐसे ही करते हुए हम बैक के सारे फंदे बुन लेंगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, लेकिन एक लाइन नीचे सिलाई डाल के तब उल्टा बुनेंगे। अब हमारा ये थर्ड डिवाइडर है। उन्नीस फंदे हमने बुन लिए और ये हमारा थर्ड डिवाइडर है। जाली का फंदा हमने बुन लिया है। अब उन अपनी ओर करेंगे और इन दो फंदों को हमें सीधा बुनना है, तो जाली देते हुए दो फंदे सीधे बना लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा ये जाली वाला फंदा है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब एक फंदा उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा एक लाइन नीचे से सिलाई डालेंगे और एक लाइन नीचे से इसे उल्टा बना लेंगे। अगला फंदा सीधा, अगला फंदा उल्टा, लेकिन एक लाइन नीचे से तब उल्टा बुनेंगे। सीधा, उल्टा, सीधा और लास्ट फंदा ये जाली है, जाली हमेशा सीधा बुना जाएगा। फिर उन अपनी ओर करेंगे। ये हमारा फोर्थ डिवाइडर है, तो इस इसे दोनों फंदों को सीधा बना लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा जाली वाला फंदा है, इसे हम सीधा बना लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे, एक अगला फंदा एक लाइन नीचे से उल्टा, फिर सीधा, फिर एक लाइन नीचे से उल्टा।
और अब ये हमारा सात फंदे बॉर्डर के हैं और लास्ट फंदा हम सीधा बनाएंगे। सारे फंदे ये बॉर्डर के बचे हैं, इन्हें हम सीधा बना लेंगे। रॉन्ग साइड से बॉर्डर के फंदे हम सीधा बनाएंगे और शेष सभी फंदे उल्टे। पहला फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और बॉर्डर का ये छः फंदा है, एक फंदा ये हो गया तो छः फंदा है तो छः फंदा सीधा बना लेंगे। बॉर्डर के सात फंदे हो गए, अब शेष सभी फंदे उल्टे बना देंगे। सभी फंदे उल्टे बना बना लिए गए हैं। अब ये बॉर्डर के सात फंदे बचे हैं तो उन दूसरी ओर करेंगे, छः फंदा को सीधा बना लेंगे और लास्ट फंदा उल्टा। तो चार लाइन बाद अब हम अपने प्राइमरी कलर से बुनेंगे। तो, तो हम आस बॉर्डर के फंदे और फ्रंट के सभी फंदे सीधे बना लेंगे। तो इस समय हमें सोलह फंदा सीधा बनाना होगा। अब उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे, आस्तीन आस्तीन के दस फंदे सीधे बना लेंगे। छः फंदे थे, दो इस साइड से बढ़ेगा और दो इस साइड से बढ़ने से, दोनों ओर से दो दो फंदे बढ़ने से ये आठ फंदे दस फंदे हो गए। तो दस फंदा हम सीधा बना लेंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा, ये सेकंड डिवाइडर इसका सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और तेईस फंदा, ये बैक का फंदा है तो तेईस फंदे सीधे बना लेंगे। तेईस फंदा सीधा बनाने के बाद उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, ये हमारा थर्ड डिवाइडर है। फिर उन अपनी ओर करेंगे, ये आस्तीन का दस फंदा सीधे, आस्तीन के दस फंदे सीधे बुने जा चुके हैं। अब उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा जाली देते हुए सीधा, ये हमारा फोर्थ डिवाइडर है, उन अपनी ओर करेंगे और शेष सभी फंदे यानी सोलह फंदे सीधे। ये हमारा सेकंड फ्रंट पार्ट है। तो उन अपनी ओर करेंगे, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और छः फंदे सीधे, ये हमारा बॉर्डर है। और उन अपनी ओर करेंगे, शेष सभी फंदे उल्टा बना लेंगे।
अब बॉर्डर के सात फंदे बचे हैं तो उन दूसरी ओर करेंगे, छः फंदा सीधा बुनेंगे और लास्ट फंदा उल्टा। अब हम अगला दो, दो, दो लाइन भी इसी रंग के ऊन से बनाएंगे। सात फंदा बॉर्डर का हम सीधा बनाएंगे और अब पहला फंदा सीधा, ये हमारा बॉर्डर का सात फंदे हो गए। अब पहला फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा हमें उल्टा बुनना है, लेकिन ये देखिए ये सिलाई में जो फंदा लगा है इसमें न बुन के इस वाले में हमें पीछे से डालना है। ये जो हमें दिखाई दे रहा है इसमें हमें पीछे से डालना है और उल्टा फंदा बना लेना है। अगला फंदा सीधा, ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा फंदा उल्टा डाल बनाना है तो पीछे से दूसरे वाले लाइन में हम सिलाई डालेंगे, एक लाइन नीचे ऐसे सिलाई डालेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अगला फंदा सीधा, ऊन अपनी ओर करेंगे, अगले फंदे को उल्टा बुनना है, लेकिन एक लाइन नीचे सिलाई डाल के तब उल्टा बुनना है। अगला फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। अब हमारा ये डिवाइडर आ गया तो ऊन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा जाली देते हुए सीधा बना लेंगे। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला ये जाली वाला फंदा सीधा। फिर हम अपने पैटर्न को चालू रखेंगे, यानी ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक लाइन नीचे से सिलाई डाल के उल्टा, अगला फंदा सीधा और जाली वाला फंदा सीधा रहेगा। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा, ये सेकंड डिवाइडर है, इसे जाली देते हुए सीधा बना लेंगे। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे और जाली वाला फंदा इसे सीधा बना देंगे, जाली देते हुए सीधा। अब ये हमारा बैक का आ गया। ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा, लेकिन एक लाइन नीचे से, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा, यानी बॉर्डर की तरह हमें बनाना है, लेकिन उल्टा वाला फंदा एक लाइन नीचे से तब उल्टा बनाएंगे। ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा बनाना है, लेकिन सिलाई में लगे हुए फंदे में न डाल के उसके एक लाइन नीचे ऐसे सिलाई डालेंगे और तब उल्टा बना लेंगे।
Friends, यहाँ मैं आपको बटन होल बताना भूल गई, तो बटन होल पांचवीं लाइन में बना है। उसके बाद हम आ, ये हम दस लाइन यानी ये दो हुआ, ऐसे दस लाइन उल्टे फंदों की दस लाइन गिन लेंगे और ग्यारहवें लाइन में अब ये हमारे दूसरे रंग का ऊन से बनेगा। एक रंग के ऊन से चार लाइन बनाने के बाद अगला चार लाइन दूसरे रंग के ऊन से बनाया जा रहा है। तो अब हम सेक, सेकेंडरी कलर से तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, फिर ऊन चढ़ा के ले जाएंगे और दो फंदों को हम एक साथ लेंगे और एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे। अब ये ये जो है वो हमारा इससे बटन होल बन जाएगा। यहाँ पे एक फंदा बढ़ा है और यहाँ दो का एक करने से एक फंदा घट गया है, तो हमारे फंदे जितने हैं उतने ही बैलेंस हो जाएंगे और शेष फंदा हम सभी सीधा बना लेंगे। चार लाइन का ये डिज़ाइन है। पहले लाइन में सभी फंदे सीधे बनाए जा रहे हैं, दूसरे लाइन में सभी फंदे उल्टे, तीसरी लाइन में एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, लेकिन उल्टा फंदा हम एक लाइन नीचे आके तब बना रहे हैं। और हर डिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाली देना है। जाली दिया, दो फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर किया तो और सभी फंदे सीधे। हर डिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाली देना है। पहले लाइन में सभी फंदा सीधा, दूसरी लाइन में सभी फंदा उल्टा, तीसरी लाइन में डिज़ाइन बनेगा। डिज़ाइन एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टे का है। उल्टा फंदा एक लाइन नीचे से हम एक उल्टे फंदे को एक लाइन नीचे से आके तब सीधा सॉरी उल्टा बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने बीस जाली कंप्लीट कर ली है, बीस जाली कंप्लीट कर ली है। और उसके बाद काले रंग से चार लाइन सामने से भी सीधा और बैक से भी सीधा, जिससे देखिए दो उल्टे फंदों की धारी आ गई है। और ये पांचवा लाइन है और मैंने ये फ्रंट के सारे फंदे सीधे बना लिए हैं और डिवाइडर का एक फंदा सीधा बना लिया है। और इस दौरान काले उनसे चार लाइन सीधा सीधा बुनने के दौरान फंदे नहीं बढ़ाए गए हैं। ये हमने बस बीस जाली तक बढ़ाए हैं। ये हमारा बॉर्डर बन रहा है। तो अब डिवाइडर के दो फंदों में से एक फंदा इधर ले लिया है और दूसरा फंदा हम सीधा बुनेंगे और दो फंदा सीधा बुन के पीछे वाला फंदा इस पे चढ़ा देंगे, या फिर दोनों फंदों को बाईस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तो इन दोनों तरीकों में से किसी भी तरह बुन के हम फंदे घटा सकते हैं। तो इन दोनों तरीकों में से कोई भी तरीका अपना के हम सारे फंदे, आस्तीन के सारे फंदे क्लोज कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आस्तीन के सारे फंदे क्लोज हो चुके हैं और ये डिवाइडर का फंदा है तो वो वो हम बैक में शामिल कर लेंगे और सभी फंदे, बैक के सभी फंदे हम सीधा बना लेंगे और सीधा बुनते हुए हम दूसरे आस्तीन पे पहुंचेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बैक के सारे फंदे सीधे बुने जा चुके हैं। ये डिवाइडर का एक फंदा हमने इधर ले लिया है। अब डिवाइडर का दूसरा फंदा और से डिवाइडर का ये दूसरे डिवाइडर, ये हमारा फोर्थ डिवाइडर है, तो इसका एक फंदे तक सभी फंदे हम घटा देंगे। तो दो फंदे लेंगे, दोनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा, फिर दो फंदे लेंगे, दोनों को लेके एक सीधा फंदा, फिर इसको बाएं सिलाई में चढ़ाएंगे, फिर दो फंदे लेंगे, दोनों को लेके एक सीधा फंदा। तो इस तरह हमारे फंदे घटने शुरू हो जाएंगे और फंदे घटाते हुए हम सारे फंदे, आस्तीन के सारे फंदे घटा लेंगे। तो मैं सारे फंदे घटा के आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आस्तीन के सारे फंदे घट गए हैं और डिवाइडर का भी एक फंदा मैंने घटा लिया है। अब शेष फंदे सीधे बुनते हुए हम ये लाइन कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड, लाइन कंप्लीट होने के साथ ही हमारा ये अपर पार्ट तैयार हो गया है और इसको हम ऐसे फोल्ड कर कर देंगे और देखिए फ्रेंड्स, ये ऐसा दिखाई देगा। तो हमारा ये Baby sweater का अपर पार्ट तैयार होता है। अब शेष अगले पार्ट में। Thanks for watching.